अगर आप एक फार्मेसी स्टूडेंट हैं या फिर आपने फार्मेसी कंप्लीट करने के बाद अपना करियर स्टार्ट कर लिया, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो में आपसे शेयर करूंगा कुछ ऐसे पॉइंट्स, कुछ ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स जिससे आप अपने करियर में अच्छा ग्रोथ पा सकते हैं, वो कुछ गलतियां जो आपको नहीं करनी चाहिए और वो कुछ खास बातें जो आपको करनी चाहिए। सो, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आपको डेफिनेटली हेल्प मिलेगा। पहला फेज होता है कि हमें एक अच्छी जॉब मिल जाए। मान लीजिए कि Pharma Revolution से आप जुड़े और आपको एक अच्छी जॉब मिल गई, या फिर आपकी यूनिवर्सिटी में, आपके कॉलेज में एक अच्छा प्लेसमेंट सेशन हुआ और वहां पर आपको प्लेसमेंट मिल गया। आप कंपनी में आपने इंटर कर लिया। अब कंपनी ज्वाइन करने के बाद फिर आपको वहां पर कैसे करना चाहिए, मैंने एक लास्ट वीडियो में बताया था एज अ fresher आपको किन बातों का ध्यान रखना चाहिए अगर आप एक fresher हैं, आपने कभी का न्यू जॉब ज्वाइन किया हुआ तो उस वीडियो को आप देख लीजिएगा। और उसके आगे की बात करते हैं कि उन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हमें आगे कैसे एक्ट करना चाहिए, हमें आगे कैसे जॉब करना चाहिए कि जिससे हमें एक अच्छा ग्रोथ मिल सके। तो हमें यहाँ पर मैं कुछ पॉइंट्स डिस्कस करूंगा आपसे, उन चीज़ों को आप अगर करते हैं तो आपसे आपको उससे डेफिनेटली हेल्प मिलेगा। फर्स्ट थिंग कि आपको अपना एक माइंडसेट, ये कह लीजिए अपना एटीट्यूड इस तरीके से बनाना है जो एक एक विनर का, एक लीडर का होता है, ठीक। क्योंकि सारी चीज़ें कहीं ना कहीं हमारे थॉट प्रोसेस से रिलेटेड होती हैं। पहले हमें अपने अंदर अपने आप को एज अ विनर समझना पड़ता है, अपने आप को एज अ विनर देखना चाहिए, उसके बाद ही हम वो उस तरह का एक्ट कर सकते हैं। तो आपको सबसे पहले अपने ऊपर बिलीफ होना चाहिए कि आप अच्छा कर सकते हैं, आप अच्छा ग्रोथ पा सकते हैं। तो सबसे पहली चीजों पे आपको क्या ध्यान देना चाहिए, फर्स्ट थिंग लर्निंग्स। लर्निंग्स एक ऐसी चीज है जो हमें लाइफ के हर एक फेज में आगे बढ़ने में बहुत हेल्प करता है। क्योंकि इनिशियल में इनिशियल के वन ईयर तो आपको कुछ नहीं देखना है, बस केवल ये देखना है कि आप मैक्स टू मैक्स कितना लर्न कर सकते हैं, जितने भी पार्ट है वहां पर हर चीज से। आप अपने सेगमेंट में हैं, आप अपने सेक्शन में हैं, वहां पर आपका जॉब जॉब प्रोफाइल है, उससे आप क्या सीख सकते हैं, दूसरे के जो जॉब प्रोफाइल है दूसरे डिपार्टमेंट का, उनसे आप क्या सीख सकते हैं, पूरे आपस में जितने डिपार्टमेंट हैं वो आपस में कैसे लिंक है, उनका सिस्टम कैसे चलता है वो आप कैसे समझ सकते हैं, गाइडलाइंस, पॉलिसीज, एस ओ पीज कैसे अप्लाई होती है, कैसे उनका कंप्लायंस होता है वो कैसे आप समझ सकते हैं, अगर कोई भी ऑडिट होता है, चेकलिस्ट जी एम पी की कैसे होती है, ऑडिटर आता है तो क्या क्या चेक करता है वो आप कैसे सीख सकते हैं। आपको हर एक चीज सीखना चाहिए स्टार्टिंग में, आपको कुछ भी नहीं छोड़ना है, आपको समझना है हर एक पॉइंट को, क्योंकि एक इनिशियल का जो ये हमारा वन ईयर का फेज होता है ना, वो बहुत ही ज्यादा क्रूशियल होता है। और इसमें अगर आपने एक लर्निंग माइंडसेट सेट कर लिया है तो फिर आपको आगे बढ़ने से कोई रोक नहीं सकता है। सेकंड, एक्सपोजर के लिए आप देखते रहिए कि कहाँ पर आपको और अच्छा एक्सपोजर मिल सकता है आपकी ही कंपनी में, कहाँ पर आपको और बेटर असाइनमेंट दे सकते हैं। डेफिनेटली आपको कुछ वर्कलोड आपका बढ़ सकता है, बट कभी भी न्यू असाइनमेंट लेने से या किसी भी न्यू प्रोजेक्ट में इन्वॉल्व होने से आप कतराइएगा मत, क्योंकि वही एक फेज होता है जहां पर अपने आप को बहुत ज्यादा इवॉल्व कर सकते हैं। Make a ownership attitude.
इससे क्या होगा कि आप मैक्स टू मैक्स अपना इनपुट दे पाएंगे, आपका ब्रेन उस तरीके से प्रोसेस होगा जिसमें आप अपना अच्छा इनपुट दे सकते हैं। जब अपना अच्छा इनपुट देंगे तो अच्छा आउटपुट निकलेगा उसमें से। फिर कहीं ना कहीं आपको एक सही मैकेनिज्म में अपने आप को ढाल सकते हैं कि ये प्रोसेस इस तरीके से होता है। और कहीं अगर आप उसमें केवल as a as a part या फिर एज अ fresher देखने अपने आप को कि ठीक है मैं तो भी fresher हूँ, मुझे क्या जरूरत है इतना ज़्यादा इन्वॉल्व होने का, तो क्या होगा कि आपके हाथ से वो अपॉर्चुनिटी चली जाएगी जिस अपॉर्चुनिटी में आप बहुत कुछ ज़्यादा एक्सपीरियंस कर सकते थे। ठीक है, तो तीन बातों का ध्यान रखना है। First, learnings, continuous learnings. Second, जितनी भी ज़्यादा एक्सपोजर्स आपको मिले अलग अलग प्लेस पे, हो सकता है आपके कंफर्ट जोन से बाहर हो, बट उससे मतलब नहीं है आपको। आपको अगर इवॉल्व करना है, ग्रो करना है, तो आपको अपने कंफर्ट जोन से थोड़ा बाहर आके काम करना चाहिए। And third, ownership. Ownership means responsible behaviour होना चाहिए आपका। जो भी आपको टास्क दिया गया है वो आपको लगना चाहिए कि आपका आपकी जिम्मेदारी है इस टास्क को सही तरीके से करने का। ठीक, फर्स्ट थिंग ये हो गया जो आपको स्टार्टिंग में ही अपने पर्सनालिटी में वो चीजें आपको इंक्लूड करनी पड़ेंगी। सेकंड, क्या आपको करना चाहिए जिससे और आ, आपको ग्रो करने के आपके चांसेस बढ़े। फर्स्ट तो ये हो गया कि इनिशियल लेवल में आपको ये सब करना है। सेकंड what, second level में आपको करना है कि आपको अपनी प्रोफाइल अच्छी बनानी है फ्यूचर के लिए, कि आप अगर किसी एक सेगमेंट में जॉब करते हैं, मतलब प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में है, क्यूसी डिपार्टमेंट में है, क्यू ए डिपार्टमेंट में, किसी एक सेक्शन में आपको रखा हुआ है उस डिपार्टमेंट के, तो आपको कंटिन्यूअस आप वहां पर ऐसा ना ईयर्स बाय ईयर्स आप एक ही जगह पर काम कर रहे हैं, ये आपके लिए आगे जाके आपके प्रोफाइल की जो आपको अपॉर्चुनिटीज मिल रही होंगी ना उसको बहुत नैरो कर देगा। तो आपको क्या करना है, जैसे प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में आप ग्रेजुएशन में काम कर रहे हैं तो ठीक है आपने ग्रेजुएशन में काम किया, बट कुछ टाइम के बाद आपको किसी दूसरे डिपार्टमेंट में भी काम करने का आपका एक्सपोजर होना चाहिए, क्योंकि जब आपकी प्रोफाइल में वैरायटीज होंगी तो ही जाके आगे आपको जाके अच्छी रिस्पॉन्सिबिलिटीज मिलेंगी और अच्छा पैकेज मिलेगा। तो आप किसी भी डिपार्टमेंट में किसी भी सेक्शन में हैं तो आपको अपने प्रोफाइल में वैरायटीज ऐड करना इंपॉर्टेंट है। हर एक सेक्शन में आप अपनी एक्सपर्टीज लीजिए, थोड़ा थोड़ा टाइम जब भी जितनी देर जितने महीने भी आप काम करते हैं, बट उसके साथ साथ में आपके प्रोफाइल में वैरायटीज होना बहुत बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड थर्ड थिंग, आपको अपनी कंपनी के बारे में समझना है कि आपकी कंपनी का कल्चर कैसा है, आपकी कंपनी का ग्रोथ है कि नहीं है, और आपकी कंपनी में एम्प्लॉयज़ का इंपॉर्टेंस है कि नहीं है। आपकी company culture in the sense आपको ये समझना है अपनी कंपनी में कि आपकी कंपनी में क्या पुराने लोग हैं, वहाँ पे कुछ एम्प्लॉयज़ हैं जो यहाँ पर years by years, five years, ten years, fifteen years, twenty years से काम कर रहे हैं। अगर है that means कि ये अच्छा कल्चर है यहाँ का और लोग यहाँ पर रह के काफ़ी अच्छा ग्रोथ भी पा रहे हैं और वहाँ पर वो सेटिस्फाई हैं। फर्स्ट थिंग जो पॉजिटिव जाता है आपकी कंपनी के लिए। अगर आपको वहाँ पर कोई भी ऐसा नहीं मिलता जिसने पाँच साल, छः साल, दस साल काम किया हुआ है, तो समझ लीजिए कि उस कंपनी का कल्चर अच्छा नहीं है और लोग वहाँ पर छोड़ के चले जाते हैं। सेकंड थिंग, आपकी कंपनी का ग्रोथ हो रहा है कि नहीं हो रहा है। अगर आपकी कंपनी फाइनेंशियली रेवेन्यू उसका बढ़ रहा है ईयर बाय ईयर, तब तो उनके एम्प्लॉयज को भी फायदा मिलेगा, ठीक। बट अगर आपकी कंपनी डी ग्रोथ में जा रही है तो आपको ग्रोथ उस कंपनी में नहीं मिल सकती है।
एंड थर्ड कि आपकी कंपनी में एम्प्लॉयज़ का इंपॉर्टेंस कितना है। अगर कोई एम्प्लॉयज़ आज बोलता है कि वो उसे रेजिग्नेशन देना है ऑफर में, तो वो क्या, अगर वो अच्छा एम्प्लॉय है तो क्या वो उनको रोकती है या फिर बोलती है कोई बात नहीं तुम जाओ कोई दूसरा आएगा। अगर इन तीन बातों तीन बातों में आपकी कंपनी पॉजिटिव है तो फिर आपको उस कंपनी में रुकना चाहिए। बट अगर इन तीन चीज़ों में आपकी कंपनी पॉजिटिव नहीं है, आपकी कंपनी में कल्चर अच्छा नहीं है, पुराने लोग नहीं हैं, लोग आते रहते हैं जाते रहते हैं, अगर आपकी कंपनी अच्छा ग्रो नहीं कर रही है और आपकी कंपनी में एम्प्लॉयज़ का कोई इंपॉर्टेंस खास नहीं है, चार पॉलिसीज में एम्प्लॉय के रिटेंशन का कोई पॉलिसी नहीं है, आओ जाओ नो इशू, तो उस कंपनी में आप बहुत टाइम तक अपना टाइम नहीं दे सकते, क्योंकि अल्टीमेटली क्या होगा कि जिस दिन भी आपको पहली बात ग्रोथ नहीं मिलेगा वहां पे, एंड सेकंड कि उसको जब भी मौका मिलेगा वो आपको वहां से हटा देगी। ठीक, तो इस it's time to switch, आपको किसी और अच्छी कंपनी में फिर ऑफर देखना चाहिए और आपको वहां पे जाना चाहिए। तो ये सारी बातें आपको ध्यान में रखनी पड़ेंगी कि आपको इनिशियल ईयर्स अपने कैसे बिताने चाहिए अपने लर्निंग्स और अपने एक्सपीरियंस को अच्छा लेने के लिए। सेकंड, आपको अपने प्रोफाइल को कैसे बनाना चाहिए, एंड थर्ड कि आपको उस कंपनी में स्टे करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। इनिशियल वन ईयर तो आपको जिस कंपनी को आपने ज्वाइन किया, अगर बहुत ही पैथेटिक सिचुएशन नहीं है तो आपको उस कंपनी में रहना चाहिए। ठीक, अगर ठीक ठाक है तो आप टू इयर्स तक मारेंगे, आपका बेस एक अच्छा बनेगा, then उसके बाद आप नेक्स्ट कंपनी में जाइए। कोई भी एक कंपनी से दूसरी कंपनी में जाने में twenty five to thirty to thirty five percent hike मिलता है। ठीक, तो अगर आप जाते हैं दूसरी कंपनी में स्विच करते हैं तो आपकी सैलरी उतनी बढ़ेगी, बट अगर आपकी कंपनी अच्छी है, वो टाइमली टाइमली अच्छा हाइक देती है, तो क्या होगा कि अगर आपकी कंपनी का कल्चर अच्छा है तो एक कंपाउंड इफेक्ट में आपको फोर ईयर फाइव ईयर्स बाद एक अच्छा जंप मिलेगा। बट अगर आपकी कंपनी का कल्चर अच्छा नहीं है तो बिल्कुल वहां पर जबरदस्ती रहने का कोई मतलब नहीं है, आप नई कंपनी के लिए स्विच कर सकते हैं। तो इन बातों का ध्यान रखिए, अपने ऊपर इन्वेस्ट करिए, अपने लर्निंग्स पर इन्वेस्ट करिए, कब स्विच करना है ये पता होना चाहिए और कंपनी को कैसे समझना है ये भी आपको पता होना चाहिए, आपका प्रोफाइल अच्छा होना चाहिए। इन सब बातों का आप ध्यान रखेंगे तो फिर आप अच्छे तरीके से आगे बढ़ने में आपको आसानी मिलेगी। I hope कि ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव होगा। अगर आपको इस तरह के कोई भी क्वेरीज हैं आप कमेंट में हमें पोस्ट कर सकते हैं, हम आपको डेफिनेटली रिप्लाई करेंगे। Thank you very much.